सिवान में RJD ने अभी कुछ देर पहले अपने प्रत्याशी के नाम की घोषणा कर दी। पार्टी सूत्रों का कहना है कि सिवान से बिहार विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष Awadh Bihari Choudhary RJD के प्रत्याशी होंगे। लोकसभा चुनाव के लिए लालू यादव की पार्टी राजद ने मंगलवार को अपने हिस्से की 22 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया था। बस सिवान सीट को रोक लिया था। सियासी गलियारों में चर्चा थी कि लालू यादव अभी तक सिवान के लिए कैंडिडेट फाइनल नहीं कर पाए हैं। यहाँ दिवंगत बाहुबली नेता शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब और राजद के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष Awadh Bihari Choudhary के बीच पेंच फंसा हुआ है। राजद अध्यक्ष इस उधेड़बुन में लगे हुए हैं कि किसे टिकट दिया जाए और किसे नहीं। इस बीच ये भी सूचना आई कि लालू प्रसाद ने दिवंगत बाहुबली नेता शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब को पटना मिलने के लिए बुलाया है, लेकिन वे नहीं आई। इधर अवध बिहारी कई दिनों से प्रचार में जुट गए थे। हिना शहाब पहले भी इस सीट से लोकसभा चुनाव लड़ चुकी हैं। उन्होंने राजद की टिकट पर 2009, 2014 और 2019 का लोकसभा चुनाव लड़ा है, लेकिन तीनों बार ही हार का सामना करना पड़ा है। इसी कारण तेजस्वी यादव इस बार उनकी जगह दूसरे को मौका देना चाहती हैं। हिना को भी इस बात का अंदाजा लग चुका था, इसलिए वह काफी पहले से ही अपनी अलग जमीन तैयार करना शुरू कर दी थी। कहा जा रहा है कि वे निर्दलीय मैदान में उतरने की जिद पर अड़ी हैं। पार्टी की ओर से उन्हें मनाने की कई बार कोशिश की गई है, लेकिन वे अपनी जिद पर अड़ी हुई हैं। एक सप्ताह पहले ही हिना शहाब ने कांग्रेस के बागी नेता पप्पू यादव का समर्थन किया था। बता दें कि महागठबंधन में राजद के हिस्से में 26 सीटें आई थीं। बाद में राजद ने अपने हिस्से की तीन सीटें वीआईपी को देकर उसे भी महागठबंधन का हिस्सा बना लिया। इस तरह से राजद के पास 23 सीटें हैं। इनमें से 22 सीटों पर RJD ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी थी। राजद की लिस्ट में वह नाम भी शामिल हैं जिन्हें पहले ही सिंबल दिया जा चुका था। लिस्ट में लालू यादव की दो बेटियों मीसा भारती और रोहिणी आचार्य का भी नाम है। मीसा को पहले ही पाटलिपुत्र और रोहिणी के लिए सारण सीट का ऐलान कर दिया गया था।